बच्चो एमीन से रियक्शन विचछ we the next reaction है हो है reaction with aldehyde and ketones तह इसे विच ही reaction जो है फोड़ा जा primary üd me aero or ketone जो करनगे, second diamene differenz निकेना reaction शो करेगा. For example, if we start with primary amine, it will react with aldehyde or ketone. परेथो ये water nickel जिएगा, वो जिटा product बनेगा और ये reaction होएगा, estetic media विच और जो product बनेगा, हो R N double bond C H R, अगर ketone होएगा तो इत्थे R होएगा तो इत्थे भी R group attached होगेगा, so this product is known as shift base और इसनों सी ennil भी कहने है, so यह different compound है, इत्थे अगे study नहीं किता हुए, इत्थे इमीन होगी है, C देना double bond through nitrogen attached है, so this is like e-mean और इसनों सी shift base और इनिल भी कहने है, इजे तुसी कोई भी example अलिफेटिक मीन दी ले सकते हों या इवन अरोमेटिक मीन भी ले सकते हों, जिस्टा कि अगर आसी एत्थे अनिलीन ले लिए और इत्थे असी benzyldehyde ले ले लिए ता product उसे तना water loss नासी शोग करतांगे, जिस्टे अनिलीन अगर से केंडरी मीन दीगाल करें ता से केंडरी अमीन डिफेंट्रीकिनल रियक करेंगे, इस तरीके नल होगा और असी अगर रिथे कोई भी ऐल्डीहाइट या कीटोन लेने हैं, जिस्टे विच अल्फा कार्बन ते हाइड्रोजन है, ता उस तरीके केस रियक्शन है, इस तरीके नल होगा, ता इस तरीके नल होगा, नुकलियोफाइल, इलेक्रोफिलिक्साइड और उस सबाद जो इसनों हीट करांगे ते तो वाटर लॉस होजेगा और परटर्क्ट बांजेगा, इसे विच की है, काबन, काबन, डबल बॉन, इन ग्रूप, और इस देनाल ही अमीन ग्रूप है, इन प्लस अमीन, गिविए राइस तो इंपोर्टन कंपाउंड नोन एस इनमीन, इनमीन बन की जिसना सी इन प्लस ओल कहने है, इन ओल, उसे तरह सा डिकल की बन रहे है, इन प्लस अमीन, इनमीन, इनमीन सी बहुत इंपोर्टन सिंथेटिक रिजेंट जी तरह यूज करते हैं, और काफी कंपाउंड बना देना, बना देना, यह सी रेक्शन विद अल्ड़िएड और केटोन, इस सबहा एक हुर इंपोर्टन रेक्शन अमीन सा, नॉर्मली हुन तक जिनने वैसी रेक्शन किते हैं, अमीन से, असी गल कर दे हैं कि नाइटों ते लोन पर फिलेक्शन पेजेंट है, इस तन्दर रेक्शन अज़र आएगा, और अप अलएड़ी सारे ही चैप्टर से चपड़ चुके हैं कि जितों एक्टी मेटल किसे भी कंपाउंड ना रेक्ट करके हाईडोजन गयास इवाल कर देने, ता ओर रा कंपाउंड है, वो एस्टिक नेचर हुन दिया है, सेम रेक्शन इस शोन भाई अमीन, अमीन वन टेट विस सोडियम और मैंगनेशन मेटल गिवस असॉल्ट अलोग विद एवलुशन अफ हीडोजन गयास, सो इट मींस, और इट शोस देट अमीन थे आर अस्टिक नेचर, सो हे रेक्शन शो कर रहें, बहुत ही अन्यूजल नेचर ता इस अजड़नेचर नोट नेचर को का रहें चाहरेंले साहना ब्लिक हो रेक्शन भी है, रेक्शन ओ ग्रिगनार्ट रेजंट विद अमीन, यह प्रोटोन लेसल जाए, so this is simple acid-base reaction, यह acid-trac करेगा, it will give proton and base will take proton, so साड़कोल की बन जेगा थे, alkane and नाल, salt बन जेगा, so इस तरहन दा, salt बन जेगा, और इस तबास ही गल करनी है, oxidation reaction सी, so असी oxidation reactions, already oxygen containing compound दे पड़े सिगे, असी first lecture chain भी पड़ी सी, की alkane, alcohols, aldehyde ketones, carboxylic acids बन देने, with each oxygen step, so ओसे तरह ही असी oxygen step, amine दे विच्विशो का सादे, it can be shown like addition of oxygen और loss of hydrogen, ता first step दे विच्विच, अगर aliphatic primary amine है, ता इस reaction इसना show करांगे, addition of one oxygen, so amine तो सादे कुल की बन गया, N-hydroxyl amine, और जे further is the oxidation हो जेगी, ता होर भी hydrogen loss हो जेगा, ता सादे कुल compound बन जेगा, nitroso, alkane, और अगर further oxidation हो जेगी, ता सादे कुल, nitro compound, so again is chain दे विच, with every step, there is either loss of hydrogen or gain of oxygen, so in that way, it is again oxidation reaction, so product actually बने का की, that depends on the type of amine used and oxidizing agent used, इन जेनर डेटे सिंदच oxidizing agent use कर दे हैं, वो है या ता पोटाशियम पर्मगनेट असी यूज़ कर सक दे हैं, hydrogen peroxides असी यूज़ कर सक दे हैं, पार एसेट जाए खोर, important compound, H2SO5, sulfuric acid is H2SO4, but H2SO5 is caroacid, very strong acid, very strong oxidizing agent, so यह सी गाल किती है, oxidation of primary amine, but अगर primary amine सारे कुल इसरांदी है, जिसे विछ ट्रश्री ग्रूप अटेश है, उसे एक specific oxidation method है, oxidation by KMNO4, जिसे नाल इस amine group ती oxidation हो जेगी, but the condition is that this amino group should be attached to the carbon bearing 3 alkyl groups, so we will get corresponding nitro compound, और अगर सी इस secondary amine दिखल कर देए, ता secondary amine, in presence of potassium permagnate, which is a strong oxidizing agent, it will be oxidized to give this compound, जिसे विछ जो hydrogen loss हो रहा है, और nitrogen null, hydrogen दी जगहन दी जगहन दी, nitrogen attach हो रही है, so it is a oxidation, और अगर simple compound देखिए, एथे भी एचल लगा दी, एथे भी एचल लगा दी, तो hydrazine हो जेगा, but now we are having here 4 alkyl groups, so this is tetra alkyl hydrazine, और अगर ऐसी एही reaction करिए, कैरो acid या hydrogen peroxide दी प्लेजन्स, विछ ता साथे कोल जड़ा product बनेगा, तो हो hydroxyl amine बन जेगा, trastri amine will react in a different way, इसे कोल कोई hydrogen नहीं है, so it can be reaction either with hydrogen peroxide, और par acid, और caroacid, so in this case, this type of product is formed, so this is a coordinate bond, तो इस दा नाम की होएगा, trastri amine oxide, जो भी इसी trastri amine यूज करें है, corresponding oxide, so again it is a coordinate bond, you can show it as coordinate bond, or simple covalent bond, but showing positive charge on nitrogen and negative charge on oxygen, ये ऐसी गल किती सी, trastri amine जेड़े की aliphatic है, अगर साथ रिकोल aromatic primary amine है, जिसरा कैसी aniline दी गल कर दे है, तो उज़े विच रिंग है, उज़े विच पाई लेक्वन देंस्टी बहुत जाबंदी है, delocalized, जिसनों oxidize करना comparatively easy है, तो अगर असी उज़े oxygen कर दे है, by using simple oxidizing agent, that is esterified potassium dichromate, तो साथ रिकोल एक डाई बंदी है, जिसनों उज़े कैने, aniline black, और इस डाई दे विच की है, जो ring है, उज़े oxidize हो जेगी, तो इस दे विच oxygen comparatively easy हो रही है, जिदो कैसी बाकिय amines जी गल किती है, जिदे कैसी aliphatic amines जी उज़े किती है, we have to use much stronger oxidizing agent.